हेलो दोस्तों, मैं हूं अनूप और आप सब लोग देख रहे हैं global conflict. दोस्तों 14 और 15 तारीख के रात के दरमियान इंडिया और चाइना के बीच में जो झड़प हुआ है, उसके बाद भारत के तरफ से चाइना के खिलाफ अपने डिप्लॉयमेंट को मजबूत किया जा रहा है। सुनने को आया था कि इंडियन आर्मी के बाद Indian Airforce और नेवी के तरफ से भी अपने डिप्लॉयमेंट को भी फॉरवर्ड एरिया में मजबूत किया गया। और अब कल एक नया रिपोर्ट में बताया गया कि इस टेंशन के दरमियान एयरफोर्स की तरफ से तैंतीस फाइटर एयरक्राफ्ट Russia से खरीदा जाएगा। दोस्तों, इन तैंतीस एयरक्राफ्टों में से बारह एयरक्राफ्ट रहेगा सुखोई थर्टी एम के आई, जबकि बाकी के बचे इक्कीस एयरक्राफ्ट होगा मिकोयान मिग ट्वेंटी नाइन। दोस्तों, ये डील तो पहले से ही डिस्कस किया जा रहा था, लेकिन Indian Airforce की तरफ से इंडिया और चाइना के बॉर्डर टेंशन के दरमियान इस मुद्दे को फिर से एक बार उठाया गया और इस बार सुनने को आ रहा है कि ये इमरजेंसी बेसिस पे परचेस होगा। एयरफोर्स की तरफ से इस बात को रखने के बाद अब नेक्स्ट वीक डिफेंस मिनिस्ट्री के जो उच्च अधिकारियों का बैठक होगा वहां पे इसे लेके क्लियरेंस दिया जाएगा। दोस्तों, आपके जानकारी के लिए बता दूं कि Indian Airforce की तरफ से जो बारह सुखोई थर्टी एम के आई एयरक्राफ्ट खरीदने का बात कहा जा रहा है, उसे असल में बीते कुछ सालों में जो सुखोई थर्टी एम के आई का क्रैश हुआ है उसे भरने के लिए खरीदा जा रहा है। आप सबको बता दूं कि Indian Airforce की तरफ से बीते दस से पंद्रह साल के अंदर अलग अलग डील के तहत दो सौ बहत्तर सुखोई थर्टी एम के आई एयरक्राफ्टों को खरीदा जा चुका है। इन एयरक्राफ्टों को हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड के नासिक स्थित प्लांट में बनाया जाता है, जबकि इन कुछ सालों के दरमियान कुछ एयरक्राफ्ट हादसे का शिकार भी हुआ है। सुखोई थर्टी एम के आई Russia के सुखोई कॉर्पोरेशन द्वारा बनाया हुआ एक twin engine heavy weight multi role air superiority fighter aircraft है, जिसे इंडिया के लिए अलग से मॉडिफाई भी किया गया है। दोस्तों, ये एयरक्राफ्ट अभी Indian Airforce के फ्लीट का सबसे शक्तिशाली और मजबूत एयरक्राफ्ट है और इसीलिए सुखोई थर्टी एम के आई को Indian Airforce के बैकबोन भी कहा जाता है। सुखोई थर्टी एम के आई के अलावा Indian Airforce की तरफ से मिग ट्वेंटी नाइन एयरक्राफ्टों को खरीदा जाएगा, जिसे लेके पिछले साल ही Russia की तरफ से भारत को ऑफर किया गया था। Russia के ऑफर के बाद Indian Airforce की तरफ से Russia के लिए बनाया हुआ इन मिग ट्वेंटी नाइन एयरक्राफ्टों के एयरफ्रेम को परखा गया और परखने के बाद Indian Airforce की तरफ से भी इस ऑफर को एक्सेप्ट किया गया। दोस्तों, आपके जानकारी के लिए बता दूं कि ये इक्कीस मिग ट्वेंटी नाइन असल में रशियन एयरफोर्स के लिए बनाया गया था, लेकिन Russia द्वारा कभी इसे इस्तेमाल नहीं किया गया। इसका एयरफ्रेम जैसे कि तैसा नया ही है और ये इस्तेमाल लायक है। और अगर डील के ऊपर जल्दी हस्ताक्षर हो जाता है तो Russia के द्वारा इन एयरक्राफ्टों को Indian Airforce में ऑलरेडी इस्तेमाल होने वाला मिग ट्वेंटी नाइन यूपीजी के कैटेगरी में अपडेट किया जाएगा और फिर इंडिया के हवाले किया जाएगा। दोस्तों, आपके जानकारी के लिए यह भी बता दूं कि Indian Airforce के अलावा इंडियन नेवी द्वारा भी मिग ट्वेंटी नाइन के नेवल वर्जन मिग ट्वेंटी नाइन के और के यू बी का इस्तेमाल किया जाता है, जबकि एयरफोर्स के बेड़े में जो मिग ट्वेंटी नाइन है वो सब यूपीजी कैटेगरी का है, मतलब अपग्रेडेड कैटेगरी का है। Indian Airforce के डिप्लीटिंग स्ट्रेंथ को देखते हुए इन एयरक्राफ्टों को खरीदने का डिसीजन लिया गया था, लेकिन अब चाइना के साथ बॉर्डर टेंशन को देखते हुए इसे एक इमरजेंसी बेसिस पे खरीदा जाएगा। माना जा रहा है कि इन तैंतीस एयरक्राफ्टों का कीमत करीबन छह हजार करोड़ रुपया होगा, जिसे लेके नेक्स्ट हफ्ते ही डिफेंस एक्विजिशन काउंसिल की तरफ से और डिफेंस मिनिस्ट्री की तरफ से बड़ा परमिशन दिया जा सकता है। दोस्तों, अब चलिए जानने का कोशिश करते हैं कि इंडिया और चाइना के बीच में झड़प के दरमियान एयरफोर्स की तरफ से ये खरीदारी का डिसीजन क्यों लिया गया। तो आप सबको पता ही होगा कि अगर अभी ये डिसीजन लिया जाता है और नेक्स्ट हफ्ते ही ऑर्डर प्लेस कर दिया जाता है, तब भी इंडिया को ये एयरक्राफ्ट मिलने के लिए कम से कम एक साल इंतजार करना पड़ेगा। तो अगर अब ये ऑर्डर होता है तो इन एयरक्राफ्टों को रिसेंट के झड़प में इस्तेमाल करना कतई पॉसिबल नहीं होगा। तो Indian Airforce की तरफ से अभी ही क्यों इन एयरक्राफ्टों को परचेस किया जा रहा है? तो दोस्तों इसके पीछे बहुत सारा कारण है। अभी अगर इसे परचेस किया जाएगा कम से कम एक साल के बाद ही Indian Airforce को इन एयरक्राफ्टों के डिलीवरी शुरू होना संभव हो पाएगा। पर अगर एक साल के बाद भी Indian Airforce को इन एयरक्राफ्टों को दिया जाता है तो तब भी ये Indian Airforce का स्ट्रेंथ को ही मजबूत करेगा। जबकि आप सबको पता ही है कि इंडिया के ऐसा दो पड़ोसी है जो हमेशा पड़ोसी ही रहेगा, लेकिन इंडिया के साथ दुश्मनी को भी ऐसे ही निभाते रहेगा। मतलब अभी हो या फिर बाद में हो, Indian Airforce को इन एयरक्राफ्टों का जरूरत तो होगा ही। पर ऐसे सिचुएशन में ऑर्डर देने के पीछे इसके अलावा और भी दो तीन कारण हैं, जिनमें से पहला कारण है कि Indian Airforce की तरफ से भी चाइना को एक बहुत बड़ा मैसेज दिया जा रहा है कि Indian Airforce अपने आप को तैयार कर रहा है। दोस्तों ये एक तरीके का थ्रेट पोस्चरिंग होता है, जबकि ये मनोवैज्ञानिक तरीके से भी काफी ज्यादा असरदार होता है। और दोस्तों इसके अलावा और एक जो सबसे बड़ा कारण है वो कारण है रशिया। आप सबको पता ही होगा कि रशिया एक ऐसा देश है जो चाइना और इंडिया दोनों के साथ ही लगभग एक ही तरीके का बायलैटरल रिश्ता रखता है और दोनों में से कोई भी देश नहीं चाहता है कि रशिया उसके दुश्मन के पक्ष में जाए। और चाइना के तरफ से इसे ही इंश्योर करने के लिए बहुत ज्यादा प्रयास किया जा रहा है कि Russia China के पक्ष में रहे, इसीलिए इंडिया और चाइना के बॉर्डर कॉन्फ्लिक्ट को एक तीसरा एंगल देने का भी कोशिश किया जा रहा है, जहां पे अमेरिका को जबरन इस कॉन्फ्लिक्ट के अंदर घसीटने का कोशिश भी किया जा रहा है। बीते कुछ दिनों से चाइना के मीडिया में इंडिया और चाइना के बॉर्डर के झड़प को अमेरिका के एंगल के साथ जोड़ने का कोशिश किया जा रहा है, जहां पे बताया जा रहा है कि अमेरिका के वजह से और अमेरिका के उकसावे पे भारत द्वारा इस तरीके का कार्रवाई किया गया है, जबकि ये भी बताने का कोशिश किया जा रहा है कि इससे अमेरिका फायदा हासिल करने का कोशिश करेगा। और आप सबको पता ही है कि रशिया अमेरिका का एक बहुत बड़ा और कट्टर दुश्मन है और इसी वजह से अमेरिका जिस कैंप में होता है रशिया उसके ऑपोजिट कैंप में जाने का कोशिश करता है। चाइना इस बात का फायदा उठा के ही रशिया के ऊपर एक तरीके से मनोवैज्ञानिक दबाव डालने का कोशिश कर रहा है, लेकिन भारत भी अब चाइना को काउंटर करने के लिए दो कदम आगे आ गया। दोस्तों आप सबको पता ही है कि रशिया का इकोनॉमी अमेरिका या चाइना जैसे इतना स्ट्रांग नहीं है। रशिया का इकोनॉमी उसका तेल का एक्सपोर्ट और हथियारों के एक्सपोर्ट के ऊपर डिपेंड करता है और हाल ही में महामारी की वजह से जहां पे पूरा दुनिया में लॉकडाउन है वहां पे तेल का खपत भी कम हो चुका है। और ऐसे सिचुएशन में अगर रशिया को एक बहुत बड़ा डील दिया जाता है तो ये रशिया के इकोनॉमी के लिए एक संजीवनी के जैसा हो सकता है और इसीलिए इंडिया द्वारा रशिया के साथ रिश्ते को मजबूत रखने के लिए इस डील के ऊपर तेज गति से काम किया जा रहा है। दोस्तों माना जा रहा है कि खाली इतना नहीं बल्कि इस दरमियान इंडिया और रशिया के बीच में कुछ बायलैटरल मुद्दों के ऊपर भी चर्चा हो सकता है, जहां पे डिफेंस डील के अलावा इकोनॉमिक रिवाइवल के लिए दोनों देशों के बीच में चर्चा होने का संभावना बहुत ज्यादा है। तो दोस्तों इसी कुछ कारणों की वजह से Indian Airforce की तरफ से इन तैंतीस एयरक्राफ्टों को खरीदने का और एक बार प्रस्ताव डिफेंस मिनिस्ट्री के सामने रखा गया है और इस बार प्रस्ताव को इमरजेंसी बेसिस के लिए भी नामांकित किया गया है। तो दोस्तों आप लोगों को क्या लगता है कि Indian Airforce की तरफ से जो फाइटर एयरक्राफ्ट खरीदने के लिए डिसीजन लिया गया है ये कितना बेहतरीन डिसीजन है, कमेंट करके जरूर बताइए और चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए और सब्सक्रिप्शन बटन के साइड में बना हुआ बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि आप मेरा वीडियो देख पाए सबसे पहले। जय हिंद।